Hello traders and welcome back to the channel. तो आज इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ एक फ्री स्क्रीनर यहाँ पे शेयर करूँगा, जो टूल है कि जिससे आप swing trading stocks निकाल सकते हो बिल्कुल मेरी तरह। ठीक है, आप लोग देखते हो कि मैं वीडियोस में बहुत अच्छे अच्छे swing stocks आप लोग के साथ शेयर करते रहता हूँ, तो इनको मैं एक्चुअल में निकालता कैसे हूँ। ठीक है, जैसे कल ही हमने जिसमें मैंने वीडियो बनाई थी तो उसमें मैंने दो स्टॉक्स के बारे में बात की थी, पीएनबी के बारे में, यूको बैंक के बारे में। तो जो स्क्रीनर और जो टूल मैं बताने वाला हूँ उससे आपको हेल्प मिल जाएगी। वीडियो के स्टार्टिंग के पहले ही मैं बोल देता हूँ कि अगर आप मेहनत करोगे तो ये चीज़ें रिजल्ट्स देना स्टार्ट करेंगे। ठीक है, अगर आप सोचो कि आप वेबसाइट पे चले जाओ और वहाँ पे आपको सीधे सीधे चार्ट पैटर्न्स मिल जाएं, सीधी सीधी आपको कोई लेवल्स दे दे कि यहाँ बाय कर लो, यहाँ सेल कर लो, यहाँ पे टारगेट लगा लो, तो ऐसा नहीं होता है। ठीक है, हमें एक प्रॉपर ओवरव्यू मिलता है। जैसे स्कूल में होता है कि हमें टीचर पढ़ा देते हैं, हमें बुक्स मिलती हैं, नोट्स मिलती हैं, हम कोचिंग भी ले सकते हैं, लेकिन एग्जाम हमें खुद देना पड़ता है। तो सेम यहाँ पे चीज़ें हैं कि हमें सब कुछ मिल जाएगा, थाली भी कोई परोस के देगा तो खाना हमें ही है, अपने हाथ यूज़ करके ही खाना पड़ेगा। तो यहाँ पर अगर आपको स्टॉक्स मिल रहे हैं तो उसमें थोड़ा सा एनालिसिस करके आपको मेहनत थोड़ी सी करनी पड़ेगी। ठीक है, और जब तक ये पैशन नहीं बन जाता है ना तब तक इसमें प्रॉफिटेबल होना उतना आसान भी नहीं है, क्योंकि जब आपका पैशन बन जाएगा, आपको बिल्कुल दिन रात ट्रेडिंग के बारे में आप सोचोगे, स्टॉक मार्केट के बारे में सोचोगे, तब जाके ये चीज़ें रिजल्ट्स देना स्टार्ट करती हैं। तो फ्री टूल के बारे में बताऊंगा। अब जैसे अगर जो अभी स्टॉक्स आप लोग देख रहे हो, जैसे यूको बैंक है, मैंने शेयर किया हुआ था, पीएनबी शेयर किया हुआ था, ठीक है, बहुत सारे स्टॉक्स हैं जो लाइक मेरे रडार पर रहते हैं। एमजीएल था, इप्का लैब है अभी जो अच्छे खासा मोमेंटम यहाँ पे दे रहा है, ये रेंज का ब्रेकआउट कर रहा है, तो ये भी मेरी रडार पे है। बहुत सारे स्टॉक्स हैं जो आते रहते हैं। मैं आ, अपने Telegram Channel पे भी मैंने इनको शेयर किया हुआ है। सीडीएसएल है, फिर इसके बाद बीपीसीएल भी बहुत अच्छा मोमेंटम दे रहा है, तो बीपीसीएल को भी थोड़ा सा ट्रैक करिएगा। ये सब स्टॉक्स मैं निकालता हूँ। अगर मैं टू बी ऑनेस्ट प्रॉपर तरीके से अपनी बात बताऊँ तो मैं प्रॉपर जो मेरी वॉच लिस्ट है, अब आप पूछोगे वॉच लिस्ट, तो टेलीग्राम पे पिन सेक्शन को चेक करते जाना, आपको वॉच लिस्ट मिल जाएगी। तो इन वॉच, अब मेरे पास जो वॉच लिस्ट है उसमें हज़ार डेढ़ हज़ार स्टॉक्स हैं। ठीक है, तो मैं ऐसा नहीं है कि मैं डेली उनको एनालिसिस करता हूँ, मैं हफ्ते में एक बार अच्छे से बैठ के प्रॉपर तरीके से सौ दो सौ स्टॉक्स, कभी तीन सौ चार सौ स्टॉक्स भी एनालिसिस हो जाते हैं। अब आपको लगेगा यार चार सौ स्टॉक्स एनालिसिस करना हंसी खेल थोड़ी है, तो हंसी खेल नहीं है। वीकेंड्स का टाइम होता ही इसलिए है कि मार्केट नौ से तीन तो बंद है, पूरा दिन बंद रहेगा, तो उस दिन का टाइम होता है कि जब मैं प्रॉपर एनालिसिस करने के लिए बैठता हूँ। ठीक है, तो मैं अपना प्रॉपर करता हूँ, वॉच लिस्ट से एक एक स्टॉक्स निकाल के एनालिसिस करता हूँ, लेकिन आपको जो मैं टूल बताऊंगा वो बिल्कुल फ्री रहेगा। ठीक है, अगर ट्रेडिंग करते वक्त आप अभी भी brokerage दे रहे हैं तो अब आपको brokerage pay करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, because I want to introduce an platform called Shoonya by Finvasia, जो ऑफर करता है zero brokerage on intraday and delivery. साथ ही साथ इनके एएमसी चार्जेस भी जीरो हैं और डीमैट अकाउंट ओपनिंग चार्जेस भी बिल्कुल zero. Call and trade charges are zero if you are trading futures, options, currency, commodities, सारी की सारी जगह पे आपको कोई भी चार्ज यहाँ पे नहीं रहेगा। ETF, mutual funds भी यहाँ पे CommissionFree है। They also help their customers in analysis like option chain analysis, trading view charts with 100 plus indi, GTT order, basket order, technical and fundamental trade analysis and screener tools. Shoonya is registered with BSE, NSE, NCDEX, MCX, SEBI and CDSL. Along with that, the best thing is Finvasia is also a NBFC. So link in the description box. अब आप अभी जाके ऐप डाउनलोड कर सकते हो, आपको ऐप इनका एंड्रॉयड और आईओएस दोनों प्लेटफॉर्म पे मिल जाएगा। तो जो प्लेट और जो टूल और स्क्रीनर की मैं बात कर रहा हूँ उसका नाम है स्क्रीनर डॉट इन, ठीक है। टूल का ही नाम है स्क्रीनर, ये वेबसाइट है। तो यहाँ पे जब आप आओगे तो आपको लॉगिन करना है, आप कर सकते हो, नहीं करना है नहीं करना है, आपकी मर्जी है। तो जब आप स्क्रीन्स पे आओगे, ठीक है, स्क्रीन्स पे आने के साथ जो आपको सेक्शन दिखेगा लेफ्ट साइड में, नीचे जब आप आओगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा the bull cartel, highest ever year on year growth, profit growth, ठीक है, ये दो आपको देख लेना है। फिर उसके बाद आप नीचे आओगे पॉपुलर स्टॉक स्क्रीन्स, यहाँ पे आपको क्या दिखेगा, अगेन the bull cartel और F I I buying growth stocks. तो ये तीन चीज़ें आपको देख लेनी है। आप लास्ट वाले पे ही जाना, ऊपर के अगर आप छोड़ भी दोगे तो आपको यहाँ पे एफ I I buying वाले सेक्शन पे चले जाना है। अब एफ I I buying वाले सेक्शन पे क्या है, अगर जो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल्स कोई भी स्टॉक्स बाय कर रहे हैं तो वो यहाँ पे हमें न्यूज़ मिल जाएगी, अपडेट मिल जाएगा कि पर्टिकुलर इन स्टॉक्स में जो है फॉरेन इंस्टीट्यूशनल्स अपना पैसा डाल रहे हैं। फिर हम क्या कर सकते हैं, अब हमारे पास स्टॉक की लिस्ट आ गई। अब जैसे हमने देखा पहला स्टॉक है यूनियन बैंक, पहला ही पीएसयू बैंक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जाके टाइप करेंगे, अब आप जो भी आप प्लेटफॉर्म यूज़ करते हो, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया। अब हमने Union Bank of India type किया। अब हमें क्या करना है कि यहाँ पे हमें अब अपने तरफ से एफर्ट्स डालने हैं और एनालिसिस करना है कि इसमें कोई सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बन रहा है क्या, या फिर इस पे अगर 200 EMA हम चेक कर सकते हैं कि क्या 200 EMA का सपोर्ट आ रहा है क्या, या फिर फिबोनाची स्ट्रेटजी। अब ये 200 EMA और फिबोनाची स्ट्रेटजी क्या है तो ये जाके आप देख सकते हो प्लेलिस्ट में, वीडियोज़ में आप जाओगे पॉपुलर्स में आपको दिख जाएंगी यहाँ पे, ठीक है। swing trading की सबसे सिंपल स्ट्रेटजी, इसमें मैंने 200 EMA के बारे में बात किया है, ठीक है। और एक और आपको स्ट्रेटजी यहाँ पे चैनल्स पे आप जाओगे नीचे तो आपको मिल जाएगी, ठीक है। फिबोनाची स्विंग स्ट्रेटजी, सब कुछ आपको ये swing trading ब्रेकआउट स्ट्रेटजी, इन सब में मैंने शेयर किया है। तो इसके पर्पस इस इन बेसिस पे आप चेकआउट कर सकते हो। मतलब यहाँ से आपको ऐसे स्टॉक्स मिल जाएंगे जो आगे जाके पोटेंशियल लगते हैं, क्योंकि फॉरेन इंस्टीट्यूशनल्स बाय कर रहे हैं तो कुछ ना कुछ अच्छा ही देख के बाय कर रहे होंगे, तो वो फंडामेंटल बेसिस पे बाय कर रहे हैं और हम उसमें फंडामेंटल प्लस एनालिसिस ऐड कर देंगे। उन्होंने फंडामेंटल्स बस ऐड किया, हम फंडामेंटल प्लस टेक्निकल्स का यूज करके उस स्टॉक को एनालिसिस करेंगे, ठीक है। यूनियन बैंक का फंडामेंटल्स आप सभी लोग को पता है, और जिस तरीके से पीएसयू बैंक्स की रैली चल रही है बहुत क्रेजी है। मैंने इस स्टॉक को रिकमेंड भी किया था लगभग 112 की लेवल्स पे, एक सौ छियालीस छियालीस अभी आ चुका है। अब जैसे अभी मान लो अभी इसमें हम क्या कर सकते हैं, मैं टू हंड्रेड ई को ये हटा देता हूँ। अभी अगर हम देखें तो ये ऑलरेडी अपने ब्रेकआउट जोन से निकल चुका है, मतलब जहां इसने ब्रेकआउट दिया था उस पर्टिकुलर जोन से ये बाहर आ चुका है। अब इसका जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस है वो डायरेक्ट बनना है 181 पे, ठीक है। अब हमें क्या करना है कि हमें अपने एनालिसिस यूज़ करने हैं। जैसे अब यहाँ पे रेजिस्टेंस बन रहा है, यहाँ पे रेजिस्टेंस बन रहा है, यहाँ पे रेजिस्टेंसेस हैं, तो हम देख रहे हैं यहाँ पे भी पर्टिकुलर रेजिस्टेंस बन रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे सपोर्ट्स दिख रहे हैं, यहाँ पे सपोर्ट है, ब्रेकडाउन किया और इसी पॉइंट पर उसने रेजिस्टेंस फेस किया और सेम आके अब यहाँ पे रेजिस्टेंस। तो दो दो कंफर्मेशन हमें क्या मिल रहे हैं कि यार ये जो ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट है ये भी हो रहा है और ये हॉरिजॉन्टल है ये भी ब्रेकआउट हो रहा है, साथ में नीचे वॉल्यूम्स भी हैं। तो इस तरीके से फिर हमें स्टॉक स्क्रीन स्क्रीनर पे आके हमें पता चल जाएगा कि कौन से स्टॉक में मोमेंटम हो सकता है और फिर हमें टेक्निकल बेसिस पे अपना काम करना है, ठीक है। ये एफर्ट्स हमें डालने हैं। अब जैसे नीचे मैनकाइंड फार्मा दिखाई दे रहा है, ठीक है, तो हम मैनकाइंड फार्मा पे जाएंगे। अब इस पे ऑलरेडी एनालिसिस था यूनियन बैंक पे, तो मैं मैनकाइंड फार्मा पे चले जाता हूँ। मैनकाइंड फार्मा पे डेली हम आ जाते हैं, ये ऑलरेडी टारगेट्स हमारे दे चुका है, इसको रिमूव कर देता हूँ। अब जैसे यहाँ पे हमें क्या एनालिसिस दिखाई दे रहा है, अभी प्रेजेंट टाइम पे हम देखें कोई एनालिसिस नहीं है, लेकिन पहले मैंने सेम ऐसे ही एनालिसिस किया था कि मैंने देखा यार जब ये ये रेजिस्टेंस जोन पे था, ठीक है, तो मैंने क्या चीज़ यहाँ पे नोटिस की थी। अभी आपके सामने एनालिसिस था, टारगेट हिट हो चुका है, ठीक है। तो वो कैसे मैंने एनालिसिस किया था, रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस, मतलब यहां से सेल ऑफ हो रहा है। तो हमें क्या करना है, जब ये रेजिस्टेंस ब्रेक करेगा तो हम बाइंग साइड की अपॉर्चुनिटी बनाएंगे। तो यहाँ पे बाइंग हुई, नीचे भी आया, लेवल रिटेस्ट किया और फिर टारगेट मिला। तो ये हो गया एक एग्जाम्पल, ठीक है, यहाँ से आपने किया। और हम स्टॉक्स देखें नीचे हमें इंडियन बैंक दिखाई दे रहा है, ठीक है। पीएसयू बैंक्स बहुत ज़्यादा बाय हो रहे हैं और आप अभी भी वीडियो देख रहे हो, अभी भी आप पीएसयू बैंक स्टॉक्स में नहीं हो तो आप बहुत लेट हो जाओगे, तब आप जाके बाय कर पाओगे, क्योंकि आप स्टॉक्स देखो Indian bank, bank of Baroda, ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर बैंक, सभी के सभी आप देखो टॉप टेन में आपको लगभग तीन चार बैंक्स मिल जाएंगे जो यहाँ पे पीएसयू बैंक स्टॉक्स हैं, ठीक है। टॉप टेन में से चार पीएसयू बैंक स्टॉक्स हैं जो F F I Is buy कर रहे हैं। अब यहाँ पे हम देखो, आप मैं जो भी स्टॉक्स खोलूंगा ना, दस में से नौ स्टॉक्स में एनालिसिस मिलेगा, क्योंकि मैं हर एक स्टॉक को एनालाइज जरूर करता हूँ। कैपिटल इतना नहीं है कि मैं हर एक स्टॉक में डालूंगा, ठीक है, मैं एक टाइम पे दस पंद्रह पोजीशन ही रखता हूँ, लेकिन क्योंकि स्विंग है तो हमें मैनेज करने में प्रॉब्लम नहीं होती है, ठीक है। इंट्राडे नहीं है कि दस पंद्रह में एक साथ नहीं कर पाएंगे, और कोई हेक्टेक और स्ट्रेस वाली बात भी नहीं है। अब यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं कि यहाँ रेजिस्टेंस, अब ये ट्रेंड लाइन बनती हुई दिखाई दे रही है, यहाँ रेजिस्टेंस और अगेन यहाँ पे रेजिस्टेंस, ठीक है। फिर सेम रेजिस्टेंस जोन ये हॉरिजॉन्टली यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो अब हम इस पे करेंगे क्या, अब जैसे ही ब्रेकआउट आता है, अब ब्रेकआउट जिस लेवल पे ये यहाँ पे ब्रेकआउट आएगा तो हम अपना सीधा सीधा एंट्री बनाएंगे। अब मुझे दिख गया यार क्लोजिंग अच्छी खासी हो गई है, इस पर्टिकुलर लेवल पे क्यों नहीं बना सकते, क्योंकि ये ट्रेंड लाइन वाला ब्रेकआउट होना भी जरूरी है। तो यहाँ से इसने क्लोजिंग दिया और हम यहाँ पे अपनी एंट्री बना सकते हैं, ठीक है। इस पर्टिकुलर जोन पे अब हम एंट्री बना सकते हैं। अब टारगेट्स कैसे निकालना है, स्टॉप लॉस कैसे निकालना है, तो ये सब कुछ मैं बता चुका हूँ अपनी वीडियोज़ में। आप प्लेलिस्ट में जाओगे, आप swing trading कोर्स पे जब यहाँ पे जाओगे, ठीक है, तो आपको यहाँ पे सब कुछ मिल जाएगा। आप नीचे देखोगे how to find swing stocks, how to find entry target and stop loss, ये वीडियो देख के आप सीख जाओगे कि कैसे चीज़ें करनी है, ठीक है। उसके नीचे आते हैं हम, बैंक ऑफ इंडिया दिखाई दे रहा है। चलो मैं पीएसयू बैंक को नहीं लेता हूँ, बोलेंगे उस पर तो श्याम मेटेलिक्स हमें दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब हम चलते हैं श्याम मेटेलिक्स पे। अब हम जब श्याम मेटेलिक्स सर्च करते हैं, श्याम मेटेलिक्स एंड एनर्जी, तो अब हम इसको डेली टाइम फ्रेम से देखना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अब डेली टाइम फ्रेम पे हमें कोई एनालिसिस दिखाई दे रहा है, नहीं दिखाई दे रहा है, वीकली पे भी नहीं दिखा रहा है, मतलब ऑल टाइम हाई पे है, तो फिर हम छोड़ देंगे। नीचे हम देख रहे हैं आई एन एक्स विंड हमें दिखाई दे रहा है, आई एन एक्स विंड, ठीक है। अब हम आई एन एक्स विंड पे जाएंगे। तो इस तरीके से आपको एक एक स्टॉक का एनालिसिस करना पड़ेगा। अगर आप सोचो कि स्टार्टिंग के ही दो तीन स्टॉक जो यहाँ पे दिख रहे हैं आप सीधा बाय कर लो, तो नहीं, आपको टेक्निकल बेसिस पे बाय करना है, ठीक है। अब देखो इस पे अगेन मेरा एनालिसिस है, मैं बोल रहा हूँ बहुत कम स्टॉक्स हैं जिस पे आपको मेरी ट्रेंड लाइन्स वगैरह नहीं दिखेंगी। अब इसमें हमने क्या देखा, ये जो लिस्ट हुआ था आईपीओ के बाद से स्ट्रेट फॉरवर्ड इसने सिर्फ सेलिंग आई है, और आप स्टॉक को देखोगे तो लगभग पंद्रह बीस पंद्रह रुपए की लेवल के बाद से वापस रिकवर करके अभी ये 500 की लेवल पे आ गया है 2020 के बाद से, ठीक है। ब्रेकआउट आ रहा है, वॉल्यूम्स अच्छी दिखाई दे रही है। तो अगर आप अभी वीडियो देख रहे हो तो आई एन एक्स विंड आप ज़रूर देख लेना, ये बहुत अच्छा मोमेंटम आने वाले टाइम पे दे सकता है। इस तरीके से हमें एनालिसिस करना है, कुछ ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक। तो ये हो गया यहाँ पे एफ I I's buying का। सेम सिनेरियो आप क्या कर सकते हो, आप ग्रोथ स्टॉक्स निकाल लो। अब ग्रोथ स्टॉक्स चलो छोड़ो, द बुल कार्टेल पे चले जाओ, जहाँ पे ऐसे स्टॉक्स हैं जहाँ पे मोमेंटम दिखाई दे रहा है। तो क्या हमें हर एक स्टॉक पे एनालिसिस करना है? हर एक स्टॉक पे नहीं करना है। आप भी बहुत अच्छे तरीके से जानते हो, अगर आपको टाइम हो गया कि कौन से स्टॉक में आपको एनालिसिस करना है। जो स्टॉक का नाम आपने सुना है आप उसी में जाइएगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे बहुत सारे पेनी स्टॉक्स भी दिखेंगे। अब यहाँ पे आई सी आई सी आई सिक्योरिटीज दिख रहा है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, आई सी आई सी आई सिक्योरिटीज पे आ जाऊँगा। आई सी आई सी आई सिक्योरिटीज़ पे मैं आ गया। अब मैं टेक्निकल भी करूंगा, चाहो तो आप 200 E M A use कर लो, अगर उस पर बेसिस पे बन रहा है तो भी आप ट्रेड ले सकते हो। अब मंथली टाइम फ्रेम पे मैं क्या देख रहा हूँ, मैं हॉरिजॉन्टल लाइन से यहाँ पे ड्रॉ कर दूंगा, ये इसका ऑल टाइम हाई है, ठीक है। साथ ही यहाँ से ये कुछ इस तरीके से इसका रेजिस्टेंस जोन है। ये क्या दिखाई दे रहा है हमें, रेजिस्टेंस जोन। अब ये जब ये रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा, जब ये यहाँ से कुछ ब्रेक करेगा, लेवल रिटेस्ट करेगा, तो फिर हम अपनी एंट्री यहाँ पे बनाएंगे। सिंपल सी मेथड है, कोई और स्पेशली यहाँ पे कोई चीज़ नहीं है। अगर आपको कोई बोले कि एक सीक्रेट स्क्रीनर है, एक प्राइवेट टूल है, या फिर हमारा कोई एक एल्गो प्लेटफॉर्म है, या फिर हमारा एक ऐसा ऐप है जो ऑटोमेटिक स्टॉक्स निकाल के देगा, तो मैं बिल्कुल ऐसा नहीं बोलूँगा कि वो सब फेक है। बिल्कुल ऐसा होता है, लोगों ने चीज़ें बनाई हैं, लेकिन जब आप खुद से ये सब कुछ आप अपने हाथों का यूज़ करके, आपका दिमाग का यूज़ करके ये सब चीज़ें निकाल सकते हो, तो क्यों आपको ऐसे ट्रैप में फंसना है। आप सिंपल से प्लेटफॉर्म से, ट्रेडिंग व्यू है फ्री ऑफ कॉस्ट है, स्क्रीनर है फ्री ऑफ कॉस्ट है, बिल्कुल उनका बेस्ट यूज़ करो और आप स्टॉक्स निकालो। और अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम आ रही है तो फिर आपके लिए आपका भाई यहाँ सामने बैठा है। एक भी हफ्ता बता दो जब मैंने वीडियो अपलोड ना की हो। मैंने कल ही जो अपना स्टॉक्स में मैंने पैसा इन्वेस्ट किया वो मैंने बता दिया। काफ़ी लोग बोलते हैं कि आप आप ऐसा करते हो कि आपने जो स्टॉक बाय कर लिया, अब आप वीडियो बनाते हो ताकि आपके पीछे और रिटे और रिटेलर्स उस स्टॉक को बाय करें ताकि उसमें कोई पुश मिले। तो एक बात बताओ भैया कि मैंने इन स्टॉक्स में भी वीडियो बनाई है, ठीक है, इनकी मैंने पोजीशन शेयर नहीं की। अगर मैं इस स्टॉक में प्रॉफिट बुक करके वीडियो अपलोड करूंगा कि मैंने फलाने 2000, फलाना 10 लाख कुछ भी बना लिया, जैसे मैंने 96,000 15 दिन में बनाया, तो इस पे 2-3 कमेंट्स आई कि जब आपने प्रॉफिट बुक कर लिया आप तब बता रहे हो, इसमें हमारा क्या फ़ायदा, पहले बताना चाहिए था। अब जब मैं पहले बता रहा हूँ तो बोल रहे हो कि आप पीछे लगे हो। तो देखो ये बिन पैंदी लोटे टाइप के होते हैं कि इनको ना इस साइड लुढ़कना है, किसी भी साइड, मतलब ये किसी भी साइड लुढ़क जाएंगे, कुछ भी कर लो नेगेटिविटी वाली चीज़ ढूंढ लेंगे। इसलिए जिसको बेस्ट यूज़ करना है वो बेस्ट यूज़ कर पा रहा है चीज़ों का। सबको पता है कि यार किसको क्या करना है। ऐसा नहीं है कि मैंने वीडियो बना दी है उस स्टॉक पे तो आप बाय कर लोगे। मैं वही बोल रहा हूँ कि आप भी चार्ट्स खोलो, एनालिसिस उन पे करो, तब जाके रिजल्ट्स मिलेंगे। सीधा किसी के बोलने पर बाय करोगे तो हमेशा फंसोगे, और टेन परसेंट से ज़्यादा कभी भी एक पर्टिकुलर स्विंग ट्रेड में कैपिटल भी डिप्लॉय नहीं करना चाहिए, ठीक है। ये सब चीज़ें मैं आपको बता के जा रहा हूँ। तो ये स्क्रीनर है, आप जो यूज़ कर सकते हो। स्क्रीन से जाओगे सबसे लास्ट में the bull cartel, F I is buying, growth stocks में आप आ जाओगे तो ग्रोथ स्टॉक्स में भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। Canara bank, Indian bank, Union bank again same वही भरे हुए हैं, U T I M C, ठीक है। अब जैसे हम U T I M C को देख लेते हैं, अब हम U T I A M C पे जाते हैं, एसेट मैनेजमेंट पे, ठीक है। अब हम इस पे आके क्या देखेंगे कि इस पे क्या कोई अपॉर्चुनिटी बनती हुई दिखाई दे रही है। चार्ट को हम रीसेट कर लेंगे तो डेली टाइम फ्रेम पे कुछ समझ नहीं आ रहा है ऐसा रेजिस्टेंस या सपोर्ट जोन, लेकिन वीकली पे थोड़ा-थोड़ा हमें समझ में क्या आ रहा है कि ये इसका जो रेजिस्टेंस, इसका जो सपोर्ट जोन था, अगर आप देखोगे तो ये काइंड ऑफ अ ब्रेकआउट यहाँ से कर रहा है। कैसे ब्रेकआउट कर रहा है, कैसे मैंने ये देखा, सामने दिख रहा है, क्योंकि आप देख रहे हो ना कि बार-बार उसी पॉइंट को ये टच कर रहा है, ठीक है। ये जो जोन है हम देख रहे हैं बार बार इधर ही रेजिस्टेंस लिया इसने, यहाँ हॉल्ट किया, सेम यहाँ भी इसने हॉल्ट किया था। तो अब यहाँ पे अगर ये ब्रेकआउट दे रहा है तो थोड़ा बहुत मोमेंटम यहाँ से पॉसिबल आ सकता है। और इसी तरीके से ट्रेडिंग की जाती है। लोग बोलते हैं आप गैम्बलिंग कर रहे हो, बस ऐसे लाइन खींचने से पैसा बनता है तो सब लोग बना लेते। देखो भाई, सबसे चीज़ें सिंपल यही है कि लाइन खींचने से ही पैसा बनता है, लेकिन आपको यूट्यूब पे काइंड ऑफ अ सपने बेचे जाते हैं। बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं, बहुत सारे अच्छे लोग भी हैं, बहुत सारे जो लोग हैं जो रियलिटीज़ बताते हैं तो उनको व्यूज़ कम आते हैं, बिकॉज आप सभी को पता है कि जब कोई भी आपको सामान बेचना है तो उसमें आपको थोड़ा सा बढ़ा चढ़ा के चीज़ें बतानी पड़ेंगी, तभी वो चीज़ें बिकती हैं, राइट। तो आज की वीडियो में यही ख़त्म करता हूँ। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी और आपका क्या टूल है या फिर एनालिसिस बेसिस पे आप स्टॉक्स निकालते हो तो वो कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर बताइएगा। और यूको बैंक वगैरह में पीएनबी हो गया, जो एमजीएल वगैरह हमने दिए थे, तो कैसा क्या प्रॉफिट्स आपके चल रहे हैं वो भी ज़रूर शेयर करिएगा, ताकि और लॉस भी चल रहा होगा किसी में तो वो भी ज़रूर शेयर करिएगा, ठीक है। हमेशा प्रॉफिट्स नहीं होते हैं क्योंकि।
और कमेंट सेक्शन में सब कुछ कुछ ना कुछ बता के जाइएगा जो भी आपके दिमाग में चल रहा है कि आप मुझसे क्या एक्सपेक्ट करते हो, किस चीज़ पे मैं कंटेंट बनाऊं एक्सेट्रा। वीडियो को लाइक भी ज़रूर करिएगा traders. Thank you for watching this video. और साथ ही अगर आप brokerage फ्री trading करना चाहते हो, किसी भी प्रकार की आपको brokerage नहीं देना है, तो आप शून्य बाय finvasia को ज़रूर ट्राई करना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा। यहाँ पे स्टॉक्स में, एफ एन ओ में, ई टी एफ में, करेंसी, कमोडिटीज़, कहीं भी आप ट्रेड करते हो, कोई भी brokerage आपको यहाँ पे करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। यहाँ पे आपको कॉल एंड ट्रेड फैसिलिटी भी वगैरह प्रोवाइड की जाती है। आपके जो एम डेली के ईयरली चार्जेस होते हैं, ए एम सी चार्जेस, वो भी ज़ीरो हैं और डीमैट अकाउंट ओपनिंग चार्जेस भी आपको बिल्कुल ज़ीरो यहाँ पे मिल जाएंगे। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक है, वहाँ से आप account free of cost open कर सकते हो शून्य में।